NPS national pension system के partial withdrawal के नियम को थोड़े फेरबदल के साथ 1 फरवरी 2024 से नए सिरे से लागू किया जा रहा है। ये नियम क्या है, इससे आपकी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, ये सब जानकारी आज के वीडियो में, तो गौर से अंत तक देखिए। सबसे पहले किन-किन चीज़ों के लिए आप partial withdrawal कर सकते हैं? बच्चे की higher education के लिए और बच्चों की शादी के लिए, जाहिर सी बात है। अगर आप रेसिडेंशियल घर बना रहे हैं या ख़रीद रहे हैं अपने नाम पर या फिर अपने स्पाउस के साथ जॉइंट नेम पर, लेकिन अगर आपके पास पहले से ही एक घर है तो partial withdrawal की इजाज़त नहीं होगी। कुछ ख़ास तरह की बीमारियों के इलाज के लिए जैसे cancer, kidney failure, major organ transplant वगैरह वगैरह, लिस्ट पूरी आप देख लीजिए, यहाँ पर पॉज करके देख लीजिए, ये लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हालांकि मिल जाएगी। अगर सब्सक्राइबर दिव्यांग हो जाए या फिर काम करने की हालत में ना हो तो उसके मेडिकल और इंसिडेंटल खर्चे के लिए partial withdrawal किया जा सकता है। अगर आप skill development या फिर सेल्फ डेवलपमेंट के लिए अपने ऊपर कुछ खर्च करना चाहते हैं, कोई कोर्स करना चाहते हैं, तो भी आप NPS अकाउंट से partial withdrawal कर सकते हैं। और आखिर में अपना काम शुरू करना चाहते हैं, नौकरी से थक गए हैं, कोई स्टार्टअप या फिर कोई वेंचर शुरू करना चाहते हैं, तो पैसे के लिए आप NPS अकाउंट की तरफ रुख कर सकते हैं, partial withdrawal वहां से आप कर सकते हैं। लेकिन NPS अकाउंट से partial withdrawal के लिए आपको कुछ शर्तें पूरी करनी होगी। शर्तें, एक निहायत ही खूबसूरत शब्द, यूं देखना उसको कि कोई और ना देखे। इनाम तो अच्छा था मगर शर्त कड़ी थी, है ना, बढ़िया शेर। चलिए वापस से back to NPS partial withdrawal. अब यहाँ पे शर्त क्या है, अकाउंट कम से कम तीन साल पूरा होना, पुराना होना चाहिए। आपका जो टोटल कंट्रीब्यूशन है अमाउंट का, उसका आप 25% से अधिक विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। जब हम कह रहे हैं कि आपका टोटल कंट्रीब्यूशन, इसका मतलब है इसमें एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन शामिल नहीं है। एक और अहम बात, जब ये कहा जा रहा है कि आपके कंट्रीब्यूशन का मैक्स 25%, तो इसका ये भी मतलब है कि आपके कंट्रीब्यूशन पर जो कमाई हुई है उसे यहाँ शामिल नहीं किया जाएगा। मान लीजिए कि आपका कंट्रीब्यूशन सौ रुपये का है और अब वो बढ़कर हो चुका है डेढ़ सौ रुपये, तो आप जो विड्रॉ कर पाएंगे वो सौ का 25%, डेढ़ सौ का 25% नहीं। अगली शर्त, आप NPS के पूरे tenure में सिर्फ और सिर्फ तीन बार ही partial withdrawal कर सकते हैं। और आखिरी शर्त उनके लिए जो तीन बार partial withdrawal करना चाहेंगे। देखिए, पहली बार के बाद दूसरे withdrawal के लिए आप सिर्फ इंक्रीमेंटल कंट्रीब्यूशन वाले अमाउंट का ही 25% निकाल सकते हैं। समझिए इसको, अभी आपका कंट्रीब्यूशन है 100, आपने निकाल लिए 25, आपके पास बचे 75। तीन साल के बाद आपको फिर से पैसे निकालने हैं, तो बीते तीन साल में आपने सौ रुपये का और कंट्रीब्यूशन किया है।
आपका टोटल कंट्रीब्यूशन है तो 175, लेकिन आप इसका 25% नहीं निकाल पाएंगे। आपने जो तीन साल में, बीते तीन साल में सौ रुपये कंट्रीब्यूट किए, उसी का 25% निकाल पाएंगे। बस यही है NPS के पार्शियल विथड्रॉल से जुड़ी हुई नई बातें। डाउट शाउट हो तो आप हमें मेल करेंगे ask at the rate B wealthy dot co dot in पर, या फिर कमेंट करें नीचे। और रुकिए, सब्सक्राइब बटन नीचे यहीं पर है, उसको ज़रा प्रेस करके जाइए। याद रखिए कि आप हैं मेरे यानी Swati के साथ और हम सब हैं बहुत ही सावधानी और समझदारी के साथ अमीर बनने के सफ़र पर। वक्त देने के लिए बहुत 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 शुक्रिया और आप सभी को बहुत सारा प्यार और दुलार। Stay blessed, healthy and be wealthy.